अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आज हम ये बेबी एंड बाबा बूटीज़ हम बनाने वाले हैं। तो ये डिज़ाइन जो है ये आप बेबी या बाबा दोनों में यूज़ कर सकते हैं। और ये इसकी जो ये झालर वगैरह मैंने बनाई हुई है ना, ये रिंग रिंग से जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये मैं आपको पहले भी सिखा चुकी हूँ। सेपरेट पार्ट इसका बना हुआ है। अगर आप इसको सीखना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, वहाँ से जाके प्रॉपर तरीके से आप सीख सकते हैं। फिर यहाँ पर इसको ज्वाइन करके बना लीजिएगा। और अब हम ये बनाना सीखेंगे। ये साइज़ जो हम बनाने वाले हैं ये ज़ीरो टू थ्री मंथ्स का। और ये वूल आप देख सकते हैं, ये मैं फोर प्लाई वूल यूज़ कर रही हूँ और बहुत सॉफ्ट वूल है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई सा भी कलर यूज़ कर सकते हैं, या अगर आप इस पर कुछ लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। आगे के साइड पे बटरफ्लाई हो गई, फ्लावर हो गया, कुछ भी हो गया, आप लगा सकते हैं। बट यहाँ पे मैं नहीं लगाऊंगी, यहाँ पे मैं सिंपल रख रही हूँ। और बाबा और बेबी दोनों में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन चेंज करते हुए। और ये जो क्रोशिया हुक मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये थ्री पॉइंट ज़ीरो एम एम का है, ओके। और सिंपली मैंने यहाँ पे क्रोशिया हुक की मदद से एक नॉट ली और अब यहाँ पर मैं चेन्स ले रही हूँ। यहाँ पे मैं टोटल टेन चेन्स अपनी कंप्लीट करूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ टोटल टेन करके। तो यहाँ पे ये मैंने टेन चेन्स अपनी कंप्लीट कर ली और फर्स्ट चेन स्किप करके सेकंड चेन के अंदर टू हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी। सेम चेन में two half double crochet complete करेंगे और इस तरह से two half double crochet same chain में बनाया। अब हमने कंटिन्यू अपने वन हाफ डबल क्रोशिया बनाना है ऑल चेन्स में, बट लास्ट की चेन को हम छोड़ेंगे, ठीक है। और लास्ट की चेन को हमने नहीं बनाना, जस्ट हमने अपनी जो सेवन चेन्स हैं उनमें हम वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे, लास्ट चेन को छोड़ते। ये देखें इस तरह से सेवन हाफ डबल क्रोशिया हमने बना लिया। अब जो ये हमारी लास्ट चेन है इसमें हमने फाइव हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। सो यहाँ पे मैं वन हाफ डबल क्रोशिया बनाया, अगेन इसी में सेम चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया हो गए और अब ये थर्ड भी बना रही हूँ। तो इस तरह से यहाँ पे हम फाइव कंप्लीट करेंगे। सो यहाँ मैंने फाइव कंप्लीट कर लिए हैं हाफ डबल क्रोशिया और अब हम यहाँ कंटिन्यू अपोजिट साइड पे सेवन हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न को इस तरह कवर करते हुए चलेंगे और इस तरीके से वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए total seven half double crochet बनाएंगे। सो इस तरह ये मैं कंप्लीट कर लेती हूँ सेवन हाफ डबल क्रोशिया, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह ये सेवन हाफ डबल क्रोशिया हमारे कंप्लीट हुए और अब यहाँ लास्ट में हमने इस चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, वन एंड टू।
सो यहाँ टू हाफ डबल क्रोशिया बना लिया और अब हम फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया में इसको ज्वाइन कर देंगे। सिंपल इस तरह से स्लिप स्टिच की मदद से इसको ज्वाइन किया। फर्स्ट राउंड हो गया कंप्लीट। सेकेंड राउंड के लिए वन चेन ली, सेम चेन के अंदर हम टू सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। आप देख लीजिए मैं किस तरह से बना रही हूँ। सेम चेन के अंदर हम टू सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और अब नेक्स्ट चेन के अंदर भी हम टू सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। One and again same chain में टू। सो इस तरह से टू सिंगल क्रोशिया बनाए। अब हमने कंटिन्यू अपनी फाइव चेन्स में वन सिंगल क्रोशिया बनाना है। सो नेक्स्ट फाइव चेन में हम वन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से ये मैंने काउंट करके फाइव चेन्स में बना लिए वन सिंगल क्रोशिया। अब नेक्स्ट टू चेन में हमने वन हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। One half double crochet next chain में भी इसी तरीके से बना लिया। और अब ये जो हमारी ये टू बना ली है ना टू चेन्स में, अब हमने ये फाइव चेन्स में अपनी कंटिन्यू अपनी फाइव चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। आई मीन वन चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए अपनी फाइव चेन इसी तरीके से हम कंप्लीट करेंगे। सो यहाँ आप देख सकते हैं वन चेन में बनाया, फिर नेक्स्ट में भी टू हाफ डबल क्रोशिया बनाया, टू पेयर यहाँ हो चुके हैं, थ्री चेन्स में और बना लेंगे तो ये टोटल फाइव हो जाएंगे हमारे। इस तरह से ये देखें ये हमारे टोटल फाइव हो गए। और अब हमने यहाँ पे नेक्स्ट टू चेन में वन हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे जैसे हमने पहले अपोजिट साइड पे बनाए थे। इस तरह से ये टू हाफ डबल क्रोशिया बनाए और अब नेक्स्ट फाइव चेन में वन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे जैसे हमने पहले अपोजिट साइड पे बनाए थे वैसे ही फाइव बना लेंगे। सो यहाँ इस तरह से ये फाइव सिंगल क्रोशिया भी कंप्लीट किया और अब हम नेक्स्ट टू चेन में टू सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, वन चेन में टू सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में भी टू सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। सो इस तरह से यहाँ पे टू सिंगल क्रोशिया बनाया और अब यहाँ पर हमने फर्स्ट सिंगल क्रोशिया में इसको ज्वाइन करेंगे। सो यहाँ ये स्लिप स्टिच से हमने इसको ज्वाइन कर लिया और ये राउंड भी कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट राउंड के लिए वन चेन ली, सेम चेन के अंदर वन हाफ डबल क्रोशिया बनाया, नेक्स्ट चेन के अंदर टू हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखें इस तरह से टू हाफ डबल क्रोशिया और अब नेक्स्ट चेन में वन हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया, इस तरह से two half double crochet next chain में बनाया। और अब हम यहाँ कंटिन्यू अपनी एट चेन्स में वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे एट चेन्स। सो यहाँ पर वन हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है मैंने यहाँ और ये एट हमारे कंप्लीट हो गए। और यहाँ आप देख सकते हैं ये जो हमने टू हाफ डबल क्रोशिया बनाए थे, फिर से टू हाफ डबल क्रोशिया, ये देखें इस तरह। सो इसमें हमने टू हाफ डबल क्रोशिया जो बने हुए हैं सेम उसी के ऊपर हमने टू हाफ डबल क्रोशिया बनाना है।
इस तरह से सेम चेन में बना लेंगे टू हाफ डबल क्रोशिया। और अब नेक्स्ट चेन में हमने वन हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। सो यहाँ वन हाफ डबल क्रोशिया बनाया और अब ये देख सकते हैं ये टू हाफ डबल क्रोशिया बने हुए ना, इसी के ऊपर बिल्कुल आपने same again two half double crochet बना लेना है इस तरीके से। और अब हमने यहाँ पे वन हाफ डबल क्रोशिया, फिर इसी के ऊपर two half double crochet, so continue इसी तरीके से हम करेंगे अपनी जो टू हाफ डबल क्रोशिया बने हुए हैं। ये देखें इस तरह से फाइव टाइम्स हमने रिपीट किया है ये। और अब हम यहाँ पे कंटिन्यू अपनी जो एट चेन्स हैं उनमें वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए अपने ये कंप्लीट करेंगे eight half double crochet. So यहाँ मैंने ये कंप्लीट किया और अब ये नेक्स्ट थ्री चेन्स हैं हमारी, उनमें हमने ये नेक्स्ट चेन में हम टू हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे पहले तो। ये देखें इसमें हमने टू हाफ डबल क्रोशिया बनाया और अब नेक्स्ट चेन के अंदर वन हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे और अब नेक्स्ट चेन के अंदर टू हाफ डबल क्रोशिया, इस तरह से नेक्स्ट चेन में टू हाफ डबल क्रोशिया बना लिया। और अब यहाँ लास्ट में हमने इधर इसमें लास्ट में ना हमने एक हाफ डबल क्रोशिया और बना लेना है और अपने फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया में इसको स्लिप स्टिच की मदद से ज्वाइन कर लेंगे। सो इस तरह ये सोल तो हमारा हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट राउंड के लिए वन चेन ली और सेम चेन में से इस तरह से क्रोशिया को निकालेंगे, ये देखें इस तरह से, और नेक्स्ट चेन में से भी निकाल लेंगे। इस तरह यहाँ पे हम बनाएंगे वन हाफ डबल क्रोशिया, फिर अगेन नेक्स्ट चेन से फिर नेक्स्ट चेन में से निकालेंगे। सो यहाँ पे भी वन हाफ डबल क्रोशिया, फिर अगेन इसी तरीके से हम अपने वन हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए अपना पूरा ये राउंड हम इसी तरीके से अपना लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। ये देखें इस तरह लास्ट चेन तक हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। सो यहाँ पे मैंने पूरा राउंड अपना कंप्लीट कर लिया है और अब यहाँ पर हम फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया में इसको ज्वाइन करेंगे। इस तरह से ये ज्वाइन भी हो गया। और अब यहाँ वन चेन ली, अगेन वन चेन ली, टोटल टू चेन्स लेने के बाद सेम चेन में वन डबल क्रोशिया बना लेंगे। नेक्स्ट चेन में भी वन डबल क्रोशिया बना लेंगे और अब नेक्स्ट चेन में भी वन डबल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह वन डबल क्रोशिया से पूरा राउंड लास्ट चेन तक कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ फर्स्ट डबल क्रोशिया में इसको ज्वाइन करेंगे। बट मैं आपको ज्वाइन करके दिखा देती हूँ। ये देखें इस तरह मैंने डबल क्रोशिया बना लिया और अब मैं यहाँ फर्स्ट डबल क्रोशिया में इसको ज्वाइन कर रही हूँ। स्लिप स्टिच की मदद से ये मैंने ज्वाइन कर लिया और अब यहाँ पे मैंने टू चेन्स ली हैं और सेम चेन के अंदर अगेन मैं फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड की तरह यहाँ पे भी वन डबल क्रोशिया बना लूँगी। नेक्स्ट चेन में भी वन डबल क्रोशिया बना लूँगी इस तरह से। और यहाँ पे ये मैं टोटल अपने काउंट करते हुए फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाऊँगी। फिर मैं आपको यहाँ फिफ्टीन करके दिखाती हूँ।
सो, यहाँ मैंने 15 डबल क्रोशिया अपने कंप्लीट किए और अब यहाँ पर हम डबल क्रोशिया टू टुगेदर बनाएंगे। तो वो किस तरह बनाएंगे ये देखें, चेन में डाले इस तरह से लिया, फिर नेक्स्ट चेन में इस तरह से टू लूप्स में से निकाल लेंगे। ये थ्री लूप्स हो गए इस तरह से, ठीक है। ये डिक्रीज़ होंगे हमारे जो है डबल क्रोशिया टू टुगेदर बनाने से। ये इस तरह से डबल क्रोशिया टू टुगेदर हम बना लेंगे। सो ये मैंने टू पेयर्स बनाए, ये टोटल हम एट पेयर्स कंप्लीट करेंगे। ये देखें इस तरह ये मेरे पूरे एट हो चुके हैं और अब यहाँ पर हम नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करते हैं। ये देखें यहाँ पे हमने कंटिन्यू डबल क्रोशिया बनाना है अपना और ये देखें यहाँ हम नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया बना लेंगे और अब यहाँ पे हम नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से ये बनाते हुए हम लास्ट चेन तक बनाएंगे और अपने फर्स्ट डबल क्रोशिया में इसको ज्वाइन कर लेंगे। सो यहाँ आप देख सकते हैं ये सेकेंड, ये हमारा थर्ड राउंड कंप्लीट। और अब यहाँ पे मैंने फिर से टू चेन ली है और सेम चेन के अंदर मैं वन डबल क्रोशिया बना रही हूँ और नेक्स्ट चेन के अंदर भी मैं वन डबल क्रोशिया बनाऊँगी। तो यहाँ पे इस तरह हमने थर्टीन डबल क्रोशिया कंप्लीट करने हैं, तो मैं कर लेती हूँ। इस तरह यहाँ मैंने थर्टीन डबल क्रोशिया कंप्लीट किए और अब नेक्स्ट चेन में हमने अपनी ये जो half double crochet two together बनाया था ना, वैसे ही हमने यहाँ पे भी बनाना है। ये देखें इस तरह ये वन इस तरह से लूप ले लिया और फिर अगेन हमने इस तरह लूप लिया, ये थ्री लूप्स में से निकाल लेंगे। इस तरह ये मैंने वन पेयर बनाया, टोटल यहाँ पे हमारे सिक्स पेयर्स बनेंगे, वो मैं कंप्लीट करती हूँ। सो यहाँ इस तरह मैंने सिक्स पेयर अपने कंप्लीट किए और अब हमने यहाँ पे कंटिन्यू वन डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करना है। जो हमारी टोटल चेन्स हैं उनमें हम वन डबल क्रोशिया बनाते हुए ये कंप्लीट करेंगे। इस तरह से वन डबल क्रोशिया बनाया और लास्ट चेन तक हम इसको बनाएंगे और अपने फर्स्ट डबल क्रोशिया में ज्वाइन कर लेंगे। सो यहाँ ये मैंने कर लिया है और अब हमने यहाँ पर वन चेन लेनी है और सेम चेन के अंदर हमने वन सिंगल क्रोशिया बना लेना है। नेक्स्ट चेन के अंदर भी हम वन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और इस तरह से नेक्स्ट चेन में भी वन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सो यहाँ पे हमने टोटल थर्टीन सिंगल क्रोशिया कंप्लीट करने हैं। सो यहाँ मैंने टोटल थर्टीन सिंगल क्रोशिया अपने कंप्लीट किए और अब यहाँ पर हमने फिर से डबल क्रोशिया टू टुगेदर बनाना है। ये देखें इस तरह से डबल क्रोशिया टू टुगेदर हम अगेन बना रहे हैं और यहाँ पर हमारे ये वन पेयर मैंने बनाया है, टोटल यहाँ थ्री पेयर्स हमारे बनेंगे, तो मैं कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखें इस तरह ये मैंने टोटल थ्री पेयर्स कंप्लीट किए और अब यहाँ पर हम कंटिन्यू वन सिंगल क्रोशिया बनाते हुए इस राउंड को भी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट चेन में भी वन सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ और इस तरह से लास्ट तक वन सिंगल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट चेन तक कंप्लीट करके फर्स्ट सिंगल क्रोशिया में ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह से ये मैंने ज्वाइन भी कर लिया और अब यहाँ पर इसको यान को इस तरह ऊपर निकालते हुए और यहाँ कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा यान कट नहीं किएगा, बस जस्ट छोटी सी यान आपने कट कर लेनी है और इसको बैक साइड पर इस तरह से निकाल लीजिएगा। जहाँ स्लिप स्टिच ली है उधर से ही बैक साइड पर निकाल लें। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये शूज़ हमारा ऑलमोस्ट रेडी होने ही वाला है। जस्ट अब हमने यहाँ पर झालर लगानी है, ये जो बनाई है हमने, तो वो किस तरह से बनानी है ये देख लेते हैं। सेम जहाँ पे हमने स्लिप स्टिच ली वहीं से हम क्रोशिया हुक डालेंगे और अपने नेक्स्ट कलर लेंगे। सिंपली इस तरह से आप फिंगर पे अपनी यान को ले लीजिए और उसके बाद यहाँ पे क्रोशिया हुक की मदद से इसको आप निकाल लीजिए अपनी चेन में से। और यान को अपने थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखना है और यहाँ पर अब हम वन चेन ले लेंगे इस तरह से। और वन चेन लेने के बाद आपने इस तरह से अपने अंगूठे पे इस तरह लेना है यान को और फिर इसके बाद इस तरह से क्रोशिया हुक करते हुए साइड से सेम चेन में आपने जिसमें वन चेन ली थी उसी में आपने सिंगल क्रोशिया बना लेना है। इस तरह वन सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। और अब हमने ये लूप छोड़ दिया इस तरह से। अब नेक्स्ट अगेन देखें इस तरह से अंगूठे पे लिया और नेक्स्ट चेन में अब हम वन सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इस तरीके से। अगेन हम यही प्रोसेस करते हुए अपना ये राउंड हम कंप्लीट करेंगे। बट अगर आप लोगों को ये ना इस तरीके से समझाए तो मैंने इसको डिटेल्स में समझाया हुआ है, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप मेरे चैनल पर विज़िट करें, आपको इसका फुल tutorial वहाँ मिल जाएगा। बहुत अच्छे से मैंने इसको समझाया, आपको समझ में आएगा इंशाल्लाह। और यहाँ पे ये मैंने कंप्लीट कर लिया है इस तरह से सिंगल क्रोशिया से ये पूरा राउंड झालर बनाते हुए कंप्लीट किया। लास्ट में भी इस तरह से लुप लेते हुए स्लिप स्टिच मैं लूँगी, ये देखें इस तरह से। और ये जो स्लिप स्टिच के बाद आपने यान को थोड़ा लूज़ कर लेना है, इस वाली ये जो झालर वाली यान होगी ना, ये देखें इसको। और अब यहाँ पर आपने वन चेन लेनी है, सेम चेन के अंदर वन सिंगल क्रोशिया बनाना है। इस तरह नेक्स्ट चेन के अंदर भी वन सिंगल क्रोशिया बनाएं। तो इस तरह से ये पूरा राउंड वन सिंगल क्रोशिया से हम बनाते हुए ये पूरा राउंड हम कंप्लीट करके लास्ट तक कंप्लीट करेंगे और फर्स्ट सिंगल क्रोशिया में ज्वाइन करेंगे। इस तरह ये मैंने पूरा लास्ट तक कंप्लीट किया और फर्स्ट सिंगल क्रोशिया में ज्वाइन कर लिया है। और अब यहाँ नेक्स्ट राउंड स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ वन चेन ली, फिर से वही वाला राउंड हम स्टार्ट करेंगे झालर वाला। ये देखें इस तरह से।
और अगेन हमने फिर से ये अपने अंगूठे पे लिया और इस तरह से यान को लेते हुए बनाएंगे। सो, इस तरह से ये मैं सेकंड राउंड कर रही हूँ, थर्ड राउंड और करूँगी, टोटल थ्री राउंड होंगे हमारे। ये देखें, ये मैंने टोटल थ्री राउंड अपने ये किए हैं, झालर वाले टोटल थ्री राउंड्स मैंने कर लिए हैं। और अब यान को मैं इस तरह से ऊपर लेके ये लुप वाली यान को आपने इस तरह रखना है, ये टाइट ना हो, और इस तरीके से लेते हुए आपने इसको यान को कट कर लेना है। और यान को थोड़ा सा आपने थोड़ा सा उन्नीस बीस बस बड़ा रखना है, क्योंकि ये हम सुई की मदद से इसको अंदर करेंगे तो आपने पहले अच्छे से इसको दोनों साइडों से पकड़ के टाइट कर लेना है और फिर आप इसमें अपनी सुई डाल लीजिए। इस तरह से ये देखिए मैंने यान में अपनी सुई में यान डाल ली है। और अब यहाँ जो हमारी जिसमें हमने स्लिप ली थी उधर से हमने इस यान को इस तरह से निकाला। और अब यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया जो हमारे बने हुए हैं ना उसमें से हम यान को लेते हुए ये Stitches में से निकालेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये जो हमारे सिंगल क्रोशिया है ना, इनमें से हम इस तरह से लेते हुए इसको निकाल लेंगे। ये देखें, इस तरह से निकालते हुए हम इसको यान को अच्छे से आराम से इसको बिल्कुल निकालें आप, जल्दी नहीं है किसी बात की। और इस तरह से आप इसको निकाल लीजिए बहुत आराम से, और निकाल के फिर आप इसको कट कर लें, यहाँ से सेट कर लीजिए। अगर कोई स्टिच आपका टाइट हो रहा हो तो इसको अच्छे से नॉर्मल करके फिर आप इसको एक्स्ट्रा यान को अपनी कट कर लें। सो ये देखें, ये कट भी हो गई है और ये हमारे बूटीज़ का फाइनल लुक है। और ये बहुत खूबसूरत लगते हैं पहनने के बाद, बनने के बाद। अगर आप इस पर कुछ ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, बाकी मैं नहीं कर रही। तो यहाँ आपको ये tutorial कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।